जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर और आप देख सकते हैं जो भी अभ्यर्थी है तेजस्वी जी क्या बोले 10 लाख नौकरी को लेकर ये भी देखेंगे और यहाँ पे क्या विशेष है आप सबके लिए ज़रूर देखें और वीडियो को अंत तक ज़रूर बने रहें। सबसे पहले बता दें ये गए थे यहाँ पे रविंद्र भवन रविदास जयंती में और वहीं पे आयोजित जो जयंती समारोह था उसी में बोले कि 10 लाख vacancy बहुत जल्द दिया जाएगा, वो मुझे याद है, जो वादा किए हैं उसे पूरा करने का प्रयास करेंगे। और इसमें देखिए बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपसे बता दें यदि 10 लाख vacancy आएगी तो उसमें सबसे पहले बिहार पुलिस और दरोगा की vacancy जरूर आएगी। तो बिहार पुलिस और दरोगा की तैयारी करने वाले अभ्यर्थी जरूर ध्यान दें इस बात को कि सबसे अधिक उनकी vacancy. तो जो भी बिहार पुलिस और यदि दरोगा की तैयारी करते हैं तो उनके लिए अच्छी खबर है, ताकि यदि पहली अभी vacancy देखा जाए तो उसी लेवल पर आने वाली है। देख सकते हैं रविंद्र भवन में रवि रविदास चेता चेतना मंच की ओर से आयोजित जयंती समारोह में उप मुख्यमंत्री तेजस्वी को संत रविदास की तेजस्वी भेंट तस्वीर भेंट करते हुए पूर्व मंत्री शिवचंद्र राम, साथ में मंत्री समीर कुमार सेठ, महासेठ और सुरेंद्र सुरेंद्र राम अन्य। यहाँ पे देखिए वो क्या क्या किए, क्या बोले 10 लाख नौकरी को लेकर। ममता और आशा का मानदेय उठ बढ़ाएगी सरकार, तेजस्वी। यहाँ पे देखिए उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने कहा कि सरकार आशा और ममता दीदियों का मानदेय बढ़ाएगी, इस पर गंभीरता से काम हो रहा है। तेजस्वी रविवार को रविदास चेतना मंच के तत्वावधान में संत शिरोमणि गुरु रविदास जी की छः सौ छियालीसवीं जयंती समारोह की संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि 10 लाख नौकरी सरकारी देने का वादा हमें याद है, शीघ्र ही बड़ी संख्या में बहाली की प्रक्रिया शुरू होगी। अब देखिए शीघ्र बड़ी संख्या में, तो बड़ी संख्या में बिहार पुलिस पहली प्राथमिकता, बिहार पुलिस, उसके बाद बिहार दारोगा, उसके बाद आपका टीचर लोगों का vacancy, और इसी तरीका से आप देखिएगा तो कंप्यूटर शिक्षक की vacancy, इसी तरीका से देखिएगा तो पहले क्या होता था, जितना भी समाहरणालय था यानी कि जिला स्तर पर vacancy ग्रुप डी का निकाला जाता था, वह सरकार ही यानी कि बीएसएससी को दिया जाएगा, वहाँ से vacancy आएगी टेन प्लस टू पर और टेंथ पर, दो प्रकार की। और आपसे बता दें बीएसएससी इंटर लेवल की vacancy भी शीघ्र दिया जाएगा। यानी कि देख सकते हैं यहाँ पे कहा कि 10 लाख सरकारी नौकरी देने का वादा हमें याद है, शीघ्र ही बड़ी संख्या में बहाली की प्रक्रिया शुरू होगी। कार्यक्रम रविंद्र भवन में किया गया। अध्यक्षता राजद के प्रदेश उपाध्यक्ष और रविदास चेतना मंच के राष्ट्रीय अध्यक्ष शिवचंद्र राम ने किया। संचालन लाल लाल बाबू राम ने किया। उद्योग मंत्री समीर महासेठ ने कहा कि लालू प्रसाद व तेजस्वी प्रसाद के नेतृत्व में जातीय जनगणना के बाद जो सबसे बड़ा लाभ होगा वह हमें, हम सबको मिलेगा, हम सबको होगा। समारोह को राजस्व व भूमि सुधार मंत्री आलोक मेहता, विधायक सतीश कुमार दास, मुकेश कुमार रोशन, अब ये लोग का नाम है तो देख सकते हैं उनका क्या क्या कहना है। आगे देखिएगा, सुरेंद्र पासवान, लाल बाबू लाल बाबू राम संबोधित किया। शिवचंद्र राम ने कहा कि अनुसूचित जाति का आरक्षण 16 प्रतिशत से बढ़ाकर 25 प्रतिशत किया जाए। श्री राम ने तेजस्वी यादव को 10 सूत्री मांग पत्र सौंपा। उन्होंने विकास मित्रों को चालीस हज़ार और ममता दीदी को बीस हज़ार मानदेय देने की देने निजी क्षेत्र सहित न्यायपालिका में आरक्षण लागू करने का बात शामिल की। देखिए 10 लाख vacancy है, यदि 10 लाख vacancy दे दिया जाए, इसमें सही तरीका से क्या कर दिया जाए तो जेन्युइन जो अभ्यर्थी हैं, जेन्युइन जो विद्यार्थी हैं, उनका कल्याण हो जाएगा। यहाँ पे देखेंगे बिहार तय करेगा देश में किसका राज होगा, ये सब छोड़िए, ये सबसे हमको लोगों को कोई मतलब नहीं है। लेकिन जो भी अभ्यर्थी है, कल भी देखिएगा, कल के पेपर में भी फटकार लगाया गया था गृह मंत्रालय के द्वारा, क्योंकि उसमें क्या-क्या लेट हो रहा है इसको जानेंगे और जानने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे देखेंगे डायल 112 के दूसरे चरण में हो रही देरी। आपातकालीन सेवा के लिए जारी हेल्पलाइन नंबर 112 के दूसरे चरण में देरी हुई है, हो रही है। पिछले साल सितंबर में ही दूसरे चरण के तहत राज्यों के सभी प्रखंड में 112 की सेवा पहुंचाने का लक्ष्य था। इसके ये तेईस चल रहा है, लेकिन 22 में ही लक्ष्य था, जबकि अभी तक पूरा नहीं हुआ। यहाँ पे देखें, और पूरा क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि डायल 112 में अपार भर्ती की कमी है, यानी कि उन लोगों के पास ना बिहार पुलिस के अधिकारी है, नो ना गाड़ी चालक है और ना ही एसआई दरोगा है। तो इसको लेकर भी देखिए उन लोगों को गृह मंत्रालय के द्वारा फटकार तहत राज्यों में सभी प्रखंड में 112 के पहुंचाने का लक्ष्य था। इसके बाद पदों का सृजन भी कर दिया गया है, मगर अभी तक पुलिस मुख्यालय की ओर से प्रस्ताव नहीं दिया गया। इस पर गृह मंत्रालय ने ऐतराज जताते हुए मुख्यमंत्री मुख्यालय को अविलंब प्रस्ताव भेजने को कहा। अविलंब का अर्थ हुआ एक सप्ताह के अंदर भेजा जाएगा, दस दिन के अंदर भेजा जाएगा। तो आपसे मैं बता दूं कि बिहार पुलिस, बिहार दरोगा आदि की तैयारी करने वाले अभ्यर्थी के लिए अच्छी खबर है। और बता दें, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं वह आप सबके लिए तेईस दो हज़ार अच्छा वर्ष होगा, गोल्डन वर्ष होगा, ताकि 24 और 25 में लगातार चुनाव है। तो आप कोशिश करें कि आपका math, reasoning, GK, GS, science में जो कमजोर है उसको अच्छा करके और आगे बढ़ने का प्रयास करें, ताकि ऐसा मौका फिर कभी नहीं आएगा। बस यही मना है कि साफ सुथरा एग्जाम हो जाए, सही तरीका से एग्जाम हो जाए, सही समय पर एग्जाम हो जाए। आगे देखिए, अविलंब प्रस्ताव भेजने को कहा। गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में आयोजित आधुनिकीकरण की बैठक में इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम के तहत शुरू की गई डायल 112 योजना का समीक्षा की गई। डी, डी, एडीजी तकनीकी सेवा एवं विद्युत के सप्ताह के अंदर ई ई I S S परियोजना का स्टेटस रिपोर्ट विभाग को उपलब्ध कराने को कहा। यानी कि इमरजेंसी सपोर्ट सिस्टम का जो सेवा है उसको एक सप्ताह के अंदर क्या रिपोर्ट आया, कैसे आया, बताने को कहा गया। इसके अलावा पटना के राजीव नगर में डायल 112 के नए कमांडर एंड कंट्रोल सेंटर का काम भी जल्द शुरू करने को कहा गया। यानी कि आप देख सकते हैं इसमें जो भी बहाल होंगे क्या क्या होगा। डायल 112 के दूसरे चरण के तहत 833 चार पहिए वाहन और 550 दो पहिए वाहन का संचालन किया जाना है। इसके लिए 19,288 मानव संसाधन की जरूरत होगी। यानी कि अब पुलिस की एसआई की जरूरत। समीक्षा बैठक में कहा गया कि अभी आउटडोर एसओएस माध्यम के एजेंसी के द्वारा ड्राइवर की सेवाएं ली जा रही है। इमरजेंसी कार्य में विस्तृत करने के प्रस्ताव भी भेज दिए गया है। जुलाई में जुलाई में लंच हुआ था पहला चरण, जुलाई में पहला चरण लंच हुआ था। यानी कि दरोगा और ये बिहार पुलिस का यहाँ पे देख सकते हैं, आज भी दिखाया गया पेपर में और ये भी दिया गया है। तो इसलिए आप लोग जो भी अभ्यर्थी हैं वह तैयारी में लग जाएं। किसी भी प्रकार का किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपके लिए बिहार सरकार और केंद्र सरकार में भी एसएससी का vacancy देख सकते हैं, लगातार देखने को मिल रहा है। रेलवे में थोड़ा सा विलंब है, उसमें भी इस मंथ इस साल जरूर vacancy आएगी। तो आप देख सकते हैं चूँकि बहुत सारा vacancy क्या हो गया है, चुनाव रणनीति, चुनाव पर के समय vacancy निकाला जाता है, अच्छी बात है, लेकिन विद्यार्थियों के लिए बहुत बुरी खबर है क्योंकि आपका तो अच्छा काम हो जाता है लेकिन अभ्यर्थी का नहीं होता है, क्योंकि वह पाँच साल वेट करते हैं। 2019 के बाद रेलवे में अभी तक कोई vacancy नहीं दिया गया। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और सभी लोगों को मैं निवेदन करूंगा कि समय से vacancy दें ताकि अभ्यर्थी अपनी तैयारी को अंजाम दे सकते दे सके एग्जाम के माध्यम से। आपसे बता दें, जो भी बिहार पुलिस, बिहार दरोगा की तैयारी करते हैं उनके लिए अच्छी खबर है। एक सप्ताह के अंदर मांगा गया है रिपोर्ट, यदि रिपोर्ट मिल जाता है तो बहुत जल्द आपकी vacancy आ जाएगी। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।